इस क्षेत्र की क्या प्रॉब्लम्स आपने देखी हैं, क्या समस्याएं हैं, किन मोर्चों पर यहाँ पर बेहतर काम करने की ज़रूरत है?
एक तो यहाँ पे सड़क की बहुत परेशानी, सड़क बहुत ख़राब है, गड्ढे ये वो, और लाइट 24 घंटे की ना होने की वजह से यहाँ पे कोई अच्छी फैक्ट्री वगैरह नहीं आ पाती है कि जिससे रोज़गार मिल सके। अच्छे स्कूल लड़कियों के लिए बनवाने की ज़रूरत है। बहुत सी चीज़ें, बहुत से मुद्दे हैं जो कि हम आएंगे तो इंशाअल्लाह ज़रूर पूरा करने की कोशिश करेंगे।
Congress ने समाज को जोड़ने का काम किया था और आज जगह-जगह मैं देखता हूँ कि सामाजिक तौर पे लोगों का शोषण हुआ, लोगों को बांटा गया और आज फिर लोगों की जो चाहत है वो यही है कि Congress एक बार फिर से आए, लोग बटे नहीं, एक साथ साथ में आए। तो इसको जोर दे के काम करना है।
Congress महासचिव प्रियंका गांधी ने इस बार उत्तर प्रदेश की राजनीति को एक नई दिशा देने की कोशिश की है। उन्होंने पहली बार महिलाओं पर जो फोकस किया है और युवा महिलाओं पर, लड़कियों के लिए उन्होंने जो स्टेटमेंट्स दिए हैं, लड़की हूँ लड़ सकती हूँ, तो समाज के एक बड़े सेक्शन को सीधे तौर पर पॉलिटिकली उन्होंने Congress से कनेक्ट करने की कोशिश की है। और जो वादा किया था उन्होंने कि चालीस फ़ीसदी टिकट देंगे, उस पर भी उन्होंने काम करने की कोशिश की है। बड़ी संख्या में महिलाओं को टिकट दिए हैं। बाराबंकी जनपद में भी Congress पार्टी ने चार महिलाओं को चुनावी मैदान में उतारा है। तो Congress महिलाओं पर फोकस कर रही है और बाराबंकी सदर की जो नवाबगंज विधानसभा सीट है, वहां से महिला प्रत्याशी Ruhi Arshad हमारे साथ मौजूद हैं। आपके पति, आपके हस्बैंड अरशद इकबाल इस क्षेत्र में लगभग दो दशकों से एक समाज सेवी के रूप में काम कर रहे हैं, समाज के सभी वर्गों में आ, काम कर रहे हैं। तो हम बात करते हैं रूही जी से। रूही जी, Congress पार्टी देश का सबसे पुराना राजनीतिक दल है। एक ज़माने में पूरे देश में Congress ही हुआ करती थी। Congress जैसी पार्टी से मौका मिलना एक बड़ी बात है। तो आप सियासत में आगे बढ़ रही हैं, समाज को किस तरह से मजबूत करने की सोच रखती हैं?
जी देखिए, मेन मुद्दा हम लोग का विकास है। Congress ने कभी भी जात पात और रिलीजन की राजनीति नहीं की है। वो हमेशा से उसका मुद्दा विकास रहा है, तो हम लोग भी विकास ही की तरफ सोचते हैं। रोज़गार है, एजुकेशन है, ख़ास करके लड़कियों की एजुकेशन, ताकि उन लोग अपने पैरों पे खड़ी हो सकें। जो डोमेस्टिक वायलेंस आजकल इतना हो रहा है उसके ख़िलाफ़ आवाज़ उठा सकें, कुछ कर सकें, अपने पैरों पे खड़ी हो सकें। जो नौजवान लोग रोज़ बेरोज़गार घूम रहे हैं उनके लिए रोज़गार का कुछ करें कि उन लोगों को रोज़गार मिले। और बस यही सब विकासी मुद्दा है हम लोग का मेन।
अच्छा, ये जो नवाबगंज विधानसभा है, जिसे बाराबंकी विधानसभा भी आप कह सकते हैं, तो इस क्षेत्र में आपने इस क्षेत्र को घूमा होगा और आप यहीं रहती हैं, इसी क्षेत्र में आप लोग निवास करते हैं, पारंपरिक रूप से आप यहीं के रहने वाले हैं, आपका पुश्तैनी मकान भी इसी क्षेत्र में है।
इस क्षेत्र की क्या प्रॉब्लम्स आपने देखी हैं, क्या समस्याएं हैं, किन मोर्चों पर यहाँ पर बेहतर काम करने की ज़रूरत है?
एक तो यहाँ पे सड़क की बहुत परेशानी, सड़क बहुत ख़राब है, गड्ढे ये वो, और लाइट 24 घंटे की ना होने की वजह से यहाँ पे कोई अच्छी फैक्ट्री वगैरह नहीं आ पाती है कि जिससे रोज़गार मिल सके। अच्छे स्कूल लड़कियों के लिए बनवाने की ज़रूरत है। बहुत सी चीज़ें, बहुत से मुद्दे हैं जो कि हम आएंगे तो इंशाअल्लाह ज़रूर पूरा करने की कोशिश करेंगे।
अच्छा, विमेंस जो है, महिलाएं, लेडीज़, छात्र छात्राएं बड़ी संख्या में नवाबगंज विधानसभा में अभी भी ग्रामीण परिवेश के लोग हैं, रूरल एरिया है, अर्बन एरिया छोटा है यहाँ का, तो जो लेडीज़ हैं, स्टूडेंट्स हैं, लड़कियां हैं, वो बहुत आगे तक पढ़ नहीं पाती हैं। हाई स्कूल या इंटरमीडिएट पे बहुत से बच्चों की पढ़ाई बंद हो जाती है। तो महिलाओं की शिक्षा के लिए महिलाएं सशक्त हों, और आपकी पार्टी ने भी महिलाओं पर फोकस किया है, तो महिलाओं के सशक्तिकरण, उनकी मजबूती के लिए आप क्या सोच रखती हैं और उनके लिए क्या मैसेज है आपका?
अ, सबसे पहले तो हम यही कहेंगे कि लड़कियों को पढ़ाने के लिए उन लोगों को कहेंगे कि आगे भेजें, पढ़ाएं, और इंटरमीडिएट स्कूल के ऊपर हम लोग कॉलेजेस यहाँ पे खाली लड़कियों के लिए अलग बनवाएंगे, क्योंकि बहुत से ऐसी फैमिलीज़ हैं जो लड़कों के साथ नहीं पढ़ाना चाहती हैं, ना बाहर भेजना चाहती हैं, तो यहीं पे कुछ सोचेंगे कि अच्छा कोई कॉलेज बनवाएं कि लड़कियों की एजुकेशन सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। जैसे कि हमारे यहाँ कहा जाता है कि अगर एक औरत एजुकेटेड है तो समझिए पूरा घर एजुकेटेड है, तो इसलिए लड़कियों की एजुकेशन पे सबसे ज़्यादा हम लोग ध्यान देंगे, तो इससे काफ़ी फ़र्क पड़ेगा। और इसके लिए अच्छे कॉलेजेस स्कूल बनवाएंगे कि लड़कियां पढ़ें और अपनी फैमिली को अच्छी तरीके से लेके चलें।
अच्छा, जो वर्तमान में यहाँ पर विधायक हैं, चूँकि जब आप फील्ड में जाते हैं तो वोटर्स जो है अपने दिमाग में सारे कैंडिडेट्स की पिक्चर को रखते हैं और एक कंपेयर करते हैं, तो वर्तमान में जो विधायक हैं समाजवादी पार्टी की ओर से और जो कैंडिडेट हैं बीजेपी के कैंडिडेट हैं, बसपा के कैंडिडेट हैं, उनको आप किस रूप में लेते हैं और एमएलए ने क्या किया यहाँ क्षेत्र में? जब आप देखते हैं तो एमएलए सुरेश यादव हैं, उनका किया हुआ कोई काम, उनका डेवलपमेंट कुछ दिख रहे हैं? हकीकत क्या है, ज़मीनी हकीकत?
वो तो यहाँ के लोग देख ही रहे हैं कि क्या काम हुए हैं, जगह जगह नाले, गड्ढे गुड्ढी, हर कोई चीज़ ऐसा डेवलपमेंट तो कुछ ऐसा दिख ही नहीं रहा है कि लोगों के लिए रोज़गार के लिए कुछ किया हो, कि नौजवान जो घूम रहे हैं उनके लिए कुछ अच्छी रोज़गार योजना निकाली हो या कुछ किया हो, ऐसा कुछ भी नहीं दिख रहा है। लोग एक बहुत मजबूत पार्टी के तौर पे उतरे हैं और हम हम लोगों से उन लोगों की टक्कर अब है। हम यही नहीं कि खाली उन लोग की टक्कर हम लोगों से, उन लोग हम लोग को बराबर का अपना टक्कर देने वाले हम लोग उतरे हैं उनके सामने।
अच्छा, वोटर्स को क्या कहेंगी जो जाति धर्म में बढ़ जाते हैं, अलग-अलग इश्यूज़ पे डाइवर्ट हो जाते हैं, उनको कैसे आप कन्विंस कर रही हैं कि वो विकास के मुद्दे पर, अपने परिवारों की खुशहाली के मुद्दे पर आपकी ओर आएँ?
नहीं, उनको हमने बताया कि देखिए Congress जुमलेबाज सरकार नहीं है, जो कहती है वो करती है। देखिए 2008 में बहत्तर हज़ार करोड़ का कर्जा किसानों का माफ़ करके उन लोगों के ऊपर से कितना बड़ा बोझ हटाया था कि उन लोग दोबारा डेवलप हो सके। तो झूठ तो बोलती नहीं है Congress, जो कहती है वो करती है। माननीय प्रियंका गांधी जी ने कहा था कि 40 परसेंट टिकट महिलाओं को देगी, तो देखिए उन्होंने करके दिखाया वो काम। ऐसी उन्होंने अपनी प्रतिज्ञाओं में जो चीज़ें लिखी हैं तो वो करेंगी ज़रूर। अब छत्तीसगढ़ में देखिए Congress की सरकार आई है, वहाँ की प्रभारी हम लोग के साथ हैं, वो हमारे साथ जा रही हैं कन्वेसिंग में।
उनसे पूछिए वहाँ पे कितना अच्छा हो गया, खुशहाली पूरे में हो गई। आते के साथ ही तीन दिन के अंदर किसानों का पूरा कर्जा माफ़ किया गया है, बिजली बिल हाफ़ किया गया है, और भी जितनी सुविधाएँ विकास की हो सकती सब दिया गया है। रोज़गार के लिए नई नई योजनाएँ लाई गई हैं। वैसे ही Congress आएगी तो ज़रूर ये सब चीज़ें करेगी। उसका मेन मुद्दा ही विकास है। जात पात से दूर हट के वो काम करती है और वो करके दिखा चुकी है, ये नहीं कि जुमलेबाजी करती हो। तो ये तो सोचना है यहाँ के लोगों को।
अच्छा मैडम, जब आप फील्ड में जाती हैं, गांव-गांव में जनसंपर्क के लिए जाती हैं, तो मतदाताओं से किस तरह का रिस्पांस मिलता है, वो क्या बताते हैं और लोगों ने और दलों ने क्या किया और आप कैसे उनको भरोसे में ले रही हैं और कैसे उनका दिल जीतने की कोशिश कर रही हैं कि वो एक बार Congress पार्टी को इस क्षेत्र में मौका दें, आपको मौका दें और आप विधानसभा जाएंगी तो उनके परिवार खुशहाल होंगे?
हम लोग के कहने से पहले ही उन लोग बता देते हैं कि Congress ने क्या किया और आने वाली जो आई हुई सरकारें उन्होंने क्या किया, तो उनको वही वापस पुराने दिन चाहिए जो Congress के टाइम पे थे। तो हम लोग को कुछ कहने की ज़्यादा ज़रूरत ही नहीं पड़ती, उन लोग खुद हम लोगों से कहते हैं कि अब की बार Congress ही लाना चाहिए।
तो मतदाताओं में Congress पार्टी ने एक मजबूत पकड़ बनाई है और अरशद साहब हमारे साथ हैं, आपकी मैडम यहाँ से चुनाव लड़ रही हैं और अरशद जी का लगभग दो दशकों का एक सोशल लाइफ इस एरिया में एक सोशल वर्कर के रूप में रही है, सामाजिक कार्यकर्ता के रूप में लोगों के सुख दुख के साथ ही रहे हैं। खास बात यह है कि इसी ग्रामीण क्षेत्र में मकान बना के रहते हैं, लखनऊ में या किसी ऐसी सोसाइटी में नहीं रहते हैं जहाँ से गरीबों से कनेक्ट ना हो पाएँ, गाँव में ही रहते हैं, ये एक बड़ी बात है। अरशद साहब, आपका जो जीवन रहा है उसमें किस तरह से समाज को आपने जोड़ने की कोशिश की है?
देखिए, <clears throat> बत्तीस साल हो गए उत्तर प्रदेश में Congress की सरकार नहीं थी। बत्तीस साल पहले जो आज आपको बटा समाज दिख रहा है, ये समाज कभी एक हुआ करता था। Congress ने समाज को जोड़ने का काम किया था और आज जगह जगह मैं देखता हूँ कि सामाजिक तौर पे लोगों का शोषण हुआ, लोगों को बांटा गया और आज फिर लोगों की जो चाहत है वो यही है कि Congress एक बार फिर से आए, लोग बटे नहीं, एक साथ साथ में आए। तो इसको जोर दे के काम करना है अभी।
अच्छा, सोसाइटी में आपका जो आपने यहाँ समय दिया और आप यहीं गांव क्षेत्र में रहते हैं मकान बना के, तो जाहिर सी बात है कि ग्रामीण परिवारों से आप जुड़े होंगे बड़ी संख्या में, किस तरह से लोगों के सुख दुख में खड़े रहे हैं?
देखिए, मैंने बहुत सोशल काम किए, लेकिन सोशल काम जो मैंने किए वो मैंने कभी किसी को बताया नहीं कि मैंने किसके साथ क्या किया, लेकिन आज आप आप पूछ रहे हैं तो मैं ज़रूर बताऊंगा। एक यहाँ जस, जस
ये मैं इसलिए पूछ रहा हूँ कि ये वो वक्त है जब वोटर्स को फैसला लेना है, तो जब आप किसी वोटर्स के लिए भी एक परीक्षा है, सिर्फ कैंडिडेट्स के लिए नहीं है। वोटर कैंडिडेट्स के लिए तो परीक्षा है कि वो वोटर्स के बीच जा रहे हैं, लेकिन वोटर को भी एक परीक्षा देनी है कि वो अपना बेहतर मुस्तकबिल, अपना बेहतर भविष्य तय करे, सही जगह वोट दे। तो उसे हर कैंडिडेट को जानने का मौका मिलना चाहिए, उनके बैकग्राउंड को जाने और वो जाने कि हमारा जो कैंडिडेट है वो किस फैमिली से, उन्होंने क्या क्या किया है समाज के लिए।
देखिए, <clears throat> 2006 से मैं इस विधानसभा में लगा हूँ और सामाजिक तौर पे मैंने बहुत ही लोगों से जुड़ा, कनेक्ट किया लोगों को। क्षेत्र में मैंने बहुत काम करे, एक स्टोरी भी इसमें छपी थी दैनिक जागरण में और भी कई पेपरों में उसको स्टोरी को कवर किया था। एक हमारे कार्यकर्ता के रूप में थे और तो उनका गांव खेवली के बराबर में है, दलित परिवार से थे। वो अपनी बेटी का शादी का कार्ड बांटने गए थे और दूसरे दिन शादी थी, कार्ड बांट के आ रहे थे और एक्सीडेंट हो गया। तो उसमें उनके जो लड़की थी, बिटिया थी, उसके फादर और भाई की on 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 the spot उनकी डेथ हो गई। तो उनके घर में कोई अखबार नहीं था और उसको पूरा मैनेज करना, उनकी दूसरे दिन जैसे बारात आई आनी थी तो बारात तो नहीं टाली जा सकती थी, तो उस चीज़ों को पूरा करा मैंने उनको और कहीं उनको कमी नहीं महसूस होने दी कि उनके साथ इतना बड़ा हादसा हुआ। बगल का गांव है जसमंडा, यहाँ कुएं थे, उन कुएं में एक बच्चा गिर के ख़त्म हो गया था, चार छः साल का था, और आठ कुएं थे पूरे उसमें। कई लोग गए वहाँ, नेता भी गए कुछ, और जो उनको काम कराने चाहिए था वो शायद उस टाइम पे लोगों ने नहीं कराए थे। अगर वो काम होते, वो कुएं बंद होते तो आज वो हादसा ना हुआ होता, तो उसको भी कराया गया। तो ऐसे कई तरीके के मैंने सामाजिक काम किए यहाँ पे लोगों के।
कोरोना काल में कई
कोरोना काल में लोगों की मदद करना, ये सब बातें मुझे नहीं कहनी चाहिए क्योंकि मैं एक पॉलिटिकल पार्टी से हैं, ये कहना नहीं चाहिए, लेकिन आज आपने पूछा तो मैंने उसको बताया है।
नहीं, कभी हम लोगों ने सब कहा नहीं किसी से, मगर आज आपने पूछा है तो बता रहे हैं। सैनिटाइजेशन पूरा कराया, काफ़ी सोशल वर्क ये करते चले आ रहे हैं, मगर हम लोगों ने कभी ये सब बातें किसी से ना कही, ना शेयर की, ना कभी कहा कि पेपर में छपवाइए या कुछ करिए।
जी।
आज आपने ये सवाल पूछा है तो बात निकली तो बता रहे हैं। बहुत शुरू से 2006 से आज तक सोशल वर्क ये करते चले आ रहे हैं, उनके साथ साथ कदम से कदम हम भी मिला के सब कर रहे हैं।
अच्छा, अभी तक यहाँ पर एक पॉलिटिकल फेस इनका था, लेकिन Congress ने एक पॉलिसी डिसाइड की कि महिलाओं को ज़्यादा टिकट देना है, तो आप बाहर आई और आपने फ्रंट पे आके अब आप नेतृत्व कर रही हैं।
जी। जी।
तो लेकिन आपसे बात करके लग रहा है कि आप काफ़ी पहले से तैयार थी, कॉन्फिडेंस लेवल आपका अच्छा है, हर विषय की आपको जानकारी है। Congress ने कर्ज माफ़ी की थी मनमोहन सिंह के टाइम पर, वो भी आपको पता है, और सारे मुद्दों की अच्छी जानकारी है आपको। तो क्या अपने हस्बैंड के साथ एक पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ में भी आप रहीं, क्योंकि आपकी पॉलिटिकल ट्रेनिंग भी अच्छी लग रही है मुझे।
जी, 2004 में हमारे फादर इन लॉ भी एमपी का इलेक्शन लड़ चुके हैं बलरामपुर से, और हमारे मैके के साइड में भी मेरे दादा श्री नारायण दत्त तिवारी, माननीय श्री नारायण दत्त तिवारी जी के क्लास फेलो रह चुके हैं, तो काफ़ी अच्छी आना जाना था, दोस्ती थी। मेरे ताया जी, पापा, इन लोग भी Congress से हमेशा से जुड़े रहे। इंदिरा गांधी के नेतृत्व में इन लोगों ने काफ़ी काम किया है, तो पॉलिटिक्स हम लोग काफ़ी जुड़े हुए हैं, कोई नई चीज़ नहीं है हम लोग के लिए।
तो पॉलिटिक्स इस फैमिली के लिए कोई नई चीज़ नहीं है और पारंपरिक रूप से अरशद इकबाल साहब का जो परिवार है वो देश की राजनीति में कई दशकों से काम कर रहे हैं। आपके फादर्स और आपके मायके के पक्ष के लोग भी मैडम के, वो भी पॉलिटिक्स से जुड़े रहे हैं। तो नवाबगंज विधानसभा में बाराबंकी में Congress पार्टी ने एक, एक मजबूत, एक बड़े परिवार को टिकट दिया है, एक मजबूत कैंडिडेट को यहाँ पे खड़ा किया है। तो यहाँ पर जो लड़ाई है वो अब बहुत रोचक होने वाली है और Congress पार्टी के कैंडिडेट के रूप में ये लगातार डोर टू डोर लोगों के पास जा रही हैं, अपनी नीतियाँ बता रही हैं। इनका अपना जो सामाजिक व्यवहार इस क्षेत्र में कई दशकों से इन्होंने काम किया है, इसी क्षेत्र में गाँव में एक मकान बना के रहते हैं, तो जाहिर सी बात है कि स्थानीय लोगों में इनकी मजबूत पकड़ है और जनता को भी ये ज़रूरी है कि वो सभी प्रत्याशियों का ईमानदारी से मूल्यांकन करे, जातिवाद के विषयों पर और सांप्रदायिकता के विषयों पर ऊपर उठ के उन विषयों पर गुमराह ना हो, अच्छे कैंडिडेट्स को देखें और जज करें और उत्तर प्रदेश की बेहतर भविष्य के लिए फैसला करें, बढ़ चढ़ कर वोट डालें, अच्छे लोगों को विधानसभा में भेजें जिससे प्रदेश का विकास हो सके, देश का विकास हो सके। धन्यवाद।